आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ मसालेदार बैंगन की recipe. Hello everyone, welcome back to my channel. तो आइए बनाते हैं। बैंगन की सब्जी बनाने के लिए हम एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम होने के बाद एक छोटा चम्मच जीरा डालकर भून लेंगे। फिर हम इसमें दो साबुत लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता डालकर इनको भी कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट एक बड़ा चम्मच, और फिर हम इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्ची बारीक कट की हुई। इनको भी हमें भून लेना है और गैस का फ्लेम रखना है इस टाइम कम, और इसी तरीके से कुछ सेकंड के लिए लगातार चलाते हुए भून लेंगे। अब हम इसमें एक प्याज डाल देंगे मीडियम साइज का, रफली चॉप किया हुआ। इसको भी हमें भून लेना है। गैस का फ्लेम इस टाइम रखना है मीडियम, और लगातार चलाते हुए प्याज को हम भूनेंगे जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो देखिए ये प्याज भून चुका है। इसी तरीके से हमें प्याज को भून कर तैयार करना है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो ये मैंने चार टमाटर का पेस्ट बनाकर तैयार किया था, इसको हम इसमें डाल देंगे। अब हम इस पेस्ट को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम रखेंगे मीडियम टू लो, और इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। तो इसी तरीके से हमें इसको उबाल आने तक लगातार चलाते हुए पकाना है टमाटरों को। तो देखिए उबाल आने लगा है टमाटरों में। अब हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। धनिया पाउडर डेढ़ छोटा चम्मच, फिर डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच, नमक लेंगे हम टेस्ट के अनुसार थ्री फोर्थ छोटा चम्मच, और हल्दी पाउडर लेंगे हम एक तिहाई छोटा चम्मच। फिर डालेंगे हम गरम मसाला एक चौथाई छोटी चम्मच से भी कम। अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इन मसालों को इस ग्रेवी में बिल्कुल अच्छे से। उसके बाद हम इस ग्रेवी को पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ, जिससे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप मेरे सभी वीडियोज को सबसे पहले देख सको। तो देखिए मसालों को मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है, पानी हमें डालना नहीं है। अब हम इसको ढककर पकाएंगे और पकने के बाद हम चेक करेंगे। मसाला बिल्कुल अच्छे से पक जाना चाहिए। तो देखिए तेल रिलीज कर दिया है मसाले ने। इसी तरीके से हमें मसाले को पकाना है। पानी मैंने ऐड किया नहीं क्योंकि टमाटर में पहले से ही पानी होता है। अच्छे से मिक्स करेंगे, गैस का फ्लेम कम कर देंगे इस टाइम, और बिल्कुल अच्छे से इसको इस तरीके से खुला भी चलाएंगे कुछ सेकंड के लिए। तो फ्रेंड्स, और भी आपको नई नई रेसिपीज़ देखनी हो तो आप मेरे Facebook Page और Instagram पर विजिट कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। ये हमने लिए बैंगन छोटी साइज़ के, इनको इस तरीके से कट किया है मैंने। इस तरीके से बैंगनों को चार हिस्सों में कट कर लिया है, पर जुड़ा रहने दिया है डंठल से, डंठल को अलग नहीं किया। इस तरीके से यदि हम बैंगन बनाते हैं तो बैंगन बेहद ही टेस्टी बनते हैं, स्वादिष्ट बनते हैं और हर कोई खाना पसंद करता है बैंगन की सब्जी को।
तो देखिए अब अच्छे से कोट कर देंगे मसाले से। और इन बैंगनों को जब मैंने काटा था तो इनको पानी में डाल दिया था क्योंकि काले पड़ जाते हैं, इसलिए अब पानी निकाल कर इनको मैंने इसमें डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर दिया है, कोट कर दिया है मसाले से। अब हम इनको ढककर पकाएंगे, एक बार बीच में चेक कर लेंगे और फिर हम तो देखिए अब हम चेक कर लेते हैं क्योंकि ये सॉफ्ट हो चुके हैं, बहुत जल्दी पक जाते हैं बैंगन, ज़्यादा मैसी भी करने नहीं है हमें इनको। अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए ये हमारी मसालेदार बैंगन की सब्जी बनकर तैयार है फ्रेंड्स। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा सेम रेसिपी से और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। अब हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे और इसको पराठे, चपाती इन सभी के साथ सर्व करेंगे। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द। धन्यवाद।